जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे ITI Admission Cancel कैसे करवाएं। काफ़ी छात्रों के बस एक टॉपिक पर सबसे ज़्यादा कमेंट आए हैं, इसलिए मैंने सोचा इस टॉपिक पर एक कंप्लीट वीडियो बना देता हूँ। वैसे मैंने इस टॉपिक पर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, लगभग 2021 में मैंने वो वीडियो बनाया था। अगर आप यूट्यूब पर सर्च करोगे तो सबसे पहले मेरा वो वीडियो आपको मिल जाया करेगा। लेकिन मैंने सोचा एक कंप्लीट एक 2023 में एक नया वीडियो बनाता हूँ जिसमें मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन बताता हूँ, जो कि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है। तो दोस्तों अगर हम यहाँ पर बात करें तो ITI Admission Cancel, यानी कि अगर आप आईटीआई में एडमिशन ले लेते हैं, आपने कोई एक कॉलेज में एडमिशन ले लिया, मान के चलिए एक कॉलेज में आपने एडमिशन ले, ले लिया। अब एडमिशन होने के बाद में इस कॉलेज में हमें एडमिशन कैंसिल कैसे करवाना है, ठीक है, एडमिशन हम कैंसिल कैसे करवाएं, पूरी जानकारी को देखेंगे वीडियो के माध्यम से। वीडियो को शेयर कर देना है सभी के साथ में। कोई भी डाउट हो कमेंट करना, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ITI Admission Cancel के बारे में पूरी जानकारी बताऊंगा। साथ ही अगर आप ITI Admission Cancel करवाते हैं तो उसकी जो फीस होती है वो फीस रिटर्न हमें मिलती है या नहीं मिलती, यानी कि हमारी जो फीस होती है वो वापस होगी या नहीं होगी, वो भी हम देखेंगे वीडियो के माध्यम से। दोस्तों एक बात मैं आपको बता दूं, आईटीआई का जो एडमिशन कैंसिल होता है वो दो तरह से आप कर सकते हैं। आईटीआई का जो एडमिशन कैंसिल होगा वो दो तरह से आप कर पाएंगे। दो तरह से एडमिशन कैंसिल कैसे होगा देखिए, सबसे पहले जो एडमिशन कैंसिल होते हैं वो होता है काउंसलिंग के टाइम पर। काउंसलिंग का मतलब क्या होता है दोस्तों, जब हमारे एडमिशन चल रहे होते हैं, जब हमारे एडमिशन चल रहे होते हैं का क्या मतलब है, जैसे ही काउंसलिंग होती है, फर्स्ट राउंड होता है, second round, third round, fourth round, fifth round, six round, seventh round, eight round, जो राउंड चल रहे होते हैं तो राउंड वाइज राउंड आप किसी भी राउंड में एडमिशन लेते हैं। मान के चलिए आपने फर्स्ट राउंड में एडमिशन लिया है, सेकंड राउंड में आपने किसी एक कॉलेज में एडमिशन ले लिया। अब ये एक कॉलेज आपका मनपसंद का कॉलेज नहीं है या कोई कारणवश हो सकता है कि आप इसमें से क्या करवाना चाहते हैं कि कैंसिल करवाना चाहते हैं, ए कॉलेज में से एडमिशन कैंसिल करवाना है, तो हमें एडमिशन कैंसिल कैसे करवाना है, तो आप एडमिशन कैंसिल दो तरह से कर सकते हैं। एक तो काउंसलिंग के टाइम पर कर सकते हैं। काउंसलिंग क्या होता है मैंने आपको बता दिया, काउंसलिंग क्या होता है मैंने बता दिया। मान के चलिए आपने फर्स्ट राउंड में एडमिशन ले लिया, या आपने सेकंड राउंड में एडमिशन ले लिया, या आपने थर्ड राउंड में एडमिशन ले लिया। आपने जो कॉलेज में एडमिशन लिया वो मनपसंद का कॉलेज नहीं है। आपने क्या किया कि ए नंबर के कॉलेज में आपने क्या लिया है, एडमिशन लिया, ए वाले कॉलेज में आपने एडमिशन लिया। अब ए कॉलेज आपका मनपसंद का कॉलेज नहीं है और आपको क्या करवाना है, इसमें से एडमिशन कैंसिल करवाना है। तो एडमिशन कैंसिल करवाने का बस एक ही तरीका है, जो आपने कॉलेज में एडमिशन लिया है, जो आपने एक कॉलेज में एडमिशन लिया है, इस कॉलेज में आपको जाना है। क्या करना है, आपको जाना है, ठीक है, और एडमिशन कैंसिल करवाना है। कॉलेज की जो लॉगिन आईडी होती है उस लॉगिन आईडी से ही आप अपना एडमिशन कैंसिल करवा पाएंगे, ठीक है, उस लॉगिन आईडी से ही कैंसिल करवा पाएंगे। आप ये सोच रहे हैं कि हम ऑनलाइन करवा लेंगे तो नहीं होगा। तो आपने जो कॉलेज में एडमिशन लिया, ए नंबर के वाले जो कॉलेज में एडमिशन लिया है, उस कॉलेज में आपको जाना है, ठीक है, कॉलेज में जाना है। कॉलेज की जो लॉगिन आईडी होती है वहाँ से आप अपना एडमिशन कैंसिल करवाएंगे। ऑनलाइन एडमिशन कैंसिल नहीं होता है, आप खुद से नहीं कर पाएंगे, आपको कॉलेज की लॉगिन आईडी से ही एडमिशन कैंसिल करवाना पड़ेगा, ठीक है। अब क्या होगा, आपका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। अब ये क्या आप चाहते हैं कि आपने जो ए नंबर वाले कॉलेज में एडमिशन लिया था ये आपकी मनपसंद का कॉलेज नहीं था, ठीक है। तो अब आप चाहते हैं कि हमें क्या हो जाए कि हमें बी नंबर के कॉलेज में एडमिशन लेना है। क्या करना है, हमें बी नंबर वाले कॉलेज में एडमिशन लेना है, यानी कि बी नंबर का मतलब क्या है, हमें दूसरे कॉलेज में एडमिशन लेना है। ए और बी का तो मैं आपको क्या केवल उदाहरण बता रहा हूँ जिससे आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। अब हमने क्या किया कि इस वाले कॉलेज में, ए वाले कॉलेज में हमने क्या किया, अपना एडमिशन कैंसिल करवा लिया, ठीक है। चलिए अब हमारा क्या हो गया दोस्तों कि हमारा एडमिशन कैंसिल हो गया, एडमिशन कैंसिल हो गया। अब भैया एडमिशन तो कैंसिल हो गया, तो हम हमें क्या करना है कि दूसरे कॉलेज में तो एडमिशन लेना ही होगा, या हमें कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना है, बी नंबर के कॉलेज में एडमिशन लेना है। तो अब क्या करना पड़ेगा एडमिशन कैंसिल करवाने के बाद में दूसरे कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए, अब आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे कि फर्स्ट राउंड की, सेकंड राउंड की, थर्ड राउंड की, या फोर्थ राउंड की, फिफ्थ राउंड की, या सिक्स राउंड की, या सेवन्थ राउंड की जो काउंसलिंग होती है, उन काउंसलिंग में से किसी एक काउंसलिंग में अब आपको क्या करना पड़ेगा, चॉइस फिलिंग करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल समझाता हूँ, देखिए आपने क्या किया, फर्स्ट राउंड वाले कॉलेज में एडमिशन लिया, आपने फर्स्ट राउंड वाले फर्स्ट राउंड में ए नंबर के कॉलेज में आपने एडमिशन लिया, ठीक है। इसमें से आपने क्या करवा लिया, एडमिशन कैंसिल करवा लिया, आपकी मनपसंद का कॉलेज नहीं है। आपने क्या कहा, आपने क्या सोचा कि हमें ए नंबर वाले कॉलेज में एडमिशन नहीं लेना, ए में एडमिशन नहीं लेना है, हमने इसमें कैंसिल करवा लिया, अब हमें बी वाले कॉलेज में एडमिशन लिया लेना है। तो अब आप क्या करोगे, जो सेकंड राउंड होगा या थर्ड राउंड होगा, अब जो सेकंड राउंड होगा इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, अब इसमें केवल और केवल आपको चॉइस फिलिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। इसमें आपको केवल और केवल चॉइस फिलिंग करनी पड़ेगी। आपका जो रजिस्ट्रेशन था वो रजिस्ट्रेशन पुराना काम करेगा, जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिला वो पुराना काम पर कर जाएगा। लेकिन अब आपको दूसरे कॉलेज यानी कि बी कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए अब आपको क्या करना है, सेकेंड राउंड में चॉइस फिलिंग करनी पड़ेगी, या थर्ड राउंड में अगर आप एडमिशन लोगे, यानी कि जिस भी राउंड में आप एडमिशन लोगे उस राउंड में आपको क्या करनी पड़ेगी, चॉइस फिलिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। क्या होगा फिर आपका चॉइस फिलिंग करने के बाद फिर से मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। अगर आप मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है आपका तो एडमिशन हो जाएगा दूसरे कॉलेज में, यानी कि बी नंबर वाले कॉलेज में, ठीक है। बात समझ में आ गई। चलिए अब आपने क्या किया, ए नंबर वाले कॉलेज में से एडमिशन कैंसिल करवाया, और जब आपने एडमिशन कैंसिल करवाया तो अब आप ये सोचोगे कि सर हमारी फ़ीस रिटर्न होगी या नहीं होगी, ठीक है। काफ़ी स्टूडेंट के यही सबसे ज़्यादा कमेंट आते हैं कि सर हमारी फ़ीस रिटर्न होगी या नहीं होगी। तो मैं आपको बता दूं, जब आप अपना एडमिशन कैंसिल करवाओगे तो यहाँ पर आपकी फ़ीस रिटर्न नहीं होती है। ए नंबर वाले जो कॉलेज था आपने इसमें एडमिशन लिया, इसमें से आपने अपनी फ़ीस रिटर्न जो कि एडमिशन कैंसिल करवाओगे फिर आपकी फ़ीस रिटर्न नहीं होती है। जो एमपी में अगर बात करें छप्पन सौ रुपये फ़ीस पे होती है, वो छप्पन सौ रुपये आपका पेमेंट आपका रिटर्न नहीं होगा, आपका पेमेंट चला जाएगा। इस बात का ध्यान रखना है। अब बी नंबर वाले कॉलेज में क्या करोगे, आप एडमिशन ले लोगे, ठीक है, बी नंबर वाले कॉलेज में एडमिशन ले लोगे तो फिर से आपको डबल पेमेंट करना पड़ेगा। छप्पन सौ रुपये आपने जो पहले पेमेंट किया वो आपका रिटर्न नहीं होगा, अब फिर से आपको छप्पन सौ रुपये का पेमेंट फिर से करना पड़ेगा, ठीक है। बात समझ में आ गई होगी आपको। फीस वापस होगी या नहीं होगी, मैंने बता दिया नहीं होगी फीस वापस, ठीक है। समझ में आ गई सारी जानकारी कि हमें एडमिशन कैंसिल कैसे करना है, ये मैंने आपको बता दिया कैंसिल कैसे करना है। फीस रिटर्न होगी या नहीं होगी ये भी मैंने बता दिया। और दोस्तों एडमिशन कैंसिल करने के बाद में दोबारा से एडमिशन होगा और वो कैसे होगा ये भी मैंने आपको बता दिया। ये सारी जानकारी समझ में आ गई होंगी। चलिए अब दूसरी तरह दूसरा तरीका क्या होता है एडमिशन कैंसिल करने का। देखिए दूसरा तरीका, एक फर्स्ट वाला तो मैंने आपको क्या बताया कि काउंसलिंग जब चलती है, एडमिशन जब चलते हैं, ठीक है। दूसरा तरीका क्या होता है, जब काउंसलिंग समाप्त हो जाती है, काउंसलिंग समाप्त होने के बाद में हमारे कॉलेज में क्या होता है कि एडमिशन वगैरह तो सब कंप्लीट हो ही जाते हैं, फिर क्या कॉलेज में पढ़ाई शुरू हो जाती है। जब हमारी पढ़ाई शुरू हो जाती है, जब हमारी पढ़ाई शुरू हो जाती है तो पढ़ाई शुरू होने के बाद में कॉलेज में अब एडमिशन कैसे कैंसिल होगा। देखिए इसमें भी आप दो तरह से एडमिशन अपना कैंसिल करवा सकते हैं। इसमें भी दो तरह से आप एडमिशन कैंसिल करवा सकते हैं। दो तरह से कैसे, एक तो कॉलेज की लॉगिन आईडी से हो जाएगा, कॉलेज की लॉगिन आईडी से आपका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। दूसरा ये तरीका होता है कि आप 15 से 20 दिन तक अगर लगातार कॉलेज नहीं जाते हैं और कॉलेज में आपकी अटेंडेंस नहीं लगती है, कॉलेज जाना या नहीं आना वो बात अलग है, पर रजिस्टर में अटेंडेंस अगर आपकी नहीं लगती है 20 दिन एक महीने तक, तो आपका एडमिशन ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। या फिर आप कॉलेज की लॉगिन आईडी से भी अपना जो एडमिशन है वो कैंसिल करवा सकते हैं, और या फिर अगर आपकी अटेंडेंस नहीं लगती है पंद्रह बीस दिन तक तो भी आपका एडमिशन कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप एडमिशन कैंसिल करवा लोगे। लेकिन यहाँ पर एक बात ध्यान रखना कि जब आप दूसरे नंबर पर है, यानी कि जब आप एडमिशन होने के बाद में, यानी कि यहाँ पर जब पढ़ाई शुरू हो जाती है, पढ़ाई शुरू होने के बाद में काउंसलिंग समाप्त होने के बाद में जब एडमिशन कैंसिल करवाओगे तो एडमिशन कैंसिल होने के बाद में फिर से आपका न्यू एडमिशन नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, आपका न्यू एडमिशन नहीं होगा। जब आपकी पढ़ाई शुरू हो जाएगी और पढ़ाई शुरू होने के बाद में आप एडमिशन कैंसिल करवाओगे तो फिर आपका न्यू एडमिशन नहीं होगा।